नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। राजनीति कभी भी कोई करवट ले सकती है। जी हां, आपको बता दूं, दोस्त दुश्मन भी बन सकते हैं और दोस्त दोस्त भी वापस से बन जाते हैं। जी हां, हाजीपुर सीट, हाजीपुर सीट काफी चर्चित सीट है। वहां से आरएलजेपी प्रमुख पशुपति कुमार पारस को फिर से भतीजा प्रेम जाग गया है। जी हां, आपको बता दूं, चिराग पासवान को लेकर क्या कुछ कह रहे हैं पशुपति कुमार पारस, आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। हाजीपुर से चुनाव लड़ने के सवाल भतीजा के खिलाफ आग उगलने वाले रालोजपा प्रमुख पशुपति कुमार पारस ने चिराग पासवान को बड़ा ऑफर दिया है। पूर्व केंद्रीय मंत्री पारस ने कहा है कि उन्हें चिराग पासवान के लिए वोट मांगने में कोई दिक्कत नहीं है, वे हाजीपुर में जाकर उनके लिए चुनाव प्रचार कर सकते हैं। पशुपति पारस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी तारीफ की है और दावा किया है कि बिहार की सभी 40 सीटों पर एनडीए की जीत होगी। हाजीपुर में लोकसभा चुनाव 2024 के पांचवें चरण में 20 मई को मतदान होने वाला है। पूर्व केंद्रीय मंत्री और रालोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष पशुपति कुमार पारस शुक्रवार को अपने आवास पर पत्रकारों से बात कर रहे थे। मीडिया के सवालों का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि यदि चिराग पासवान प्रचार के लिए बुलाते हैं तो वो हाजीपुर अवश्य जाएंगे और उनके लिए जनता से वोट भी मांगेंगे। पशुपति कुमार पारस हाजीपुर से निवर्तमान सांसद हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव में रामविलास पासवान ने उन्हें विधायक रहते हाजीपुर से चुनाव लड़ाया और पारस जीतकर सांसद भी बन गए थे। पशुपति पारस ने कहा कि पहले जो बातें हुई उसे भुलाकर वे भतीजा की सहायता के लिए तैयार हैं, लेकिन वह ऐसा तब करेंगे जब उन्हें चिराग पासवान बुलाएंगे। आपको ये भी बता दूं कि प्रेस वार्ता के दौरान पूर्व केंद्रीय मंत्री ने भतीजा से कुछ नाराजगी भी जताई। उन्होंने कहा कि नामांकन में चिराग पासवान की ओर से कोई आमंत्रण नहीं मिला था। दुख जताते हुए कहा कि चिराग पासवान मेरे घर के आगे से हर दिन आते जाते हैं, लेकिन कभी घर नहीं आते हैं। वह मुझसे छोटे हैं और मैं रिश्ते में बड़ा हूं, पहले उन्हें पहल करनी चाहिए। पशुपति कुमार पारस ने कहा कि मेरी बात भाजपा और एनडीए के अन्य सहयोगी दल के नेताओं से लगातार होते रहती है। उनसे बिहार की सभी सीटों पर एनडीए के उम्मीदवारों की जीत कैसे हो, इस विषय पर चर्चा होती है। मैं इसके लिए अपने स्तर से काम भी करता हूं। मैंने लोजपा रामविलास के उम्मीदवार राजेश वर्मा को जिताने के लिए खगड़िया जाकर वोट भी डाला है। उनके उम्मीदवारों को हराने की बात झूठी और अफवाह है। पूर्व मंत्री ने दावा किया कि हम पूरी तरह एनडीए के साथ हैं। पीएम नरेंद्र मोदी की चर्चा करते हुए पारस ने कहा कि देश की 75% जनता नरेंद्र मोदी के साथ है। नरेंद्र मोदी के विकास और कल्याणकारियों कार्यों ने आम लोगों का जीवन पूरी तरह बदल डाला है। इसका लाभ लोकसभा चुनाव में एनडीए के सभी दलों के प्रत्याशियों को होगा। पारस ने दावा भी किया है कि बिहार में सभी 40 सीटों पर एनडीए गठबंधन के प्रत्याशी विजयी होंगे और इंडिया गठबंधन को जनता एक भी सीट नहीं देगी। इंडिया गठबंधन को हार का सामना करना पड़ेगा। तो जैसा कि आपने सुना, पशुपति कुमार पारस का वापस से भतीजा प्रेम जाग चुका है। जी आपको बता दूं, हाल ही में देखा गया था कि दोनों का बहुत ज्यादा ही अनबन चल रहा था, दोनों एक दूसरे को देखना तक पसंद नहीं कर रहे थे, लेकिन वापस से पशुपति कुमार पारस ने बोला है कि उनको चिराग पासवान को पहल करनी चाहिए, क्योंकि चिराग पासवान पशुपति कुमार पारस से छोटे हैं। और आपको ये भी बता दूं कि पशुपति कुमार पारस ने narendramodi की भी तारीफ की है और एनडीए प्रत्याशी को भी बोला है कि एनडीए की ही जीत होगी, 40 की 40 सीटों पर एनडीए की ही जीत होगी। और इंडिया गठबंधन पे ताना भी मारा है कि इंडिया गठबंधन को एक भी सीट हासिल नहीं होगी। बाकी इन सब मुद्दे पे आप सबकी क्या राय, कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बता दीजिएगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।